खाल साजी चैनल नू सस्क्राइब करन तो बाच आल नोटिफिकेशन नू जरूर आन करो ता कि साधी कथा गीतन दी हर वीडियो तो हाड़े तक पहुंच दी रवे अते वीडियो नू लाइक करना ना बुलना जी सतनाम स्री वाहि गुरू साहिब जी दोहरा थाम अगारी बैठकर सत गुर लाए दिवान आए रबाबी तिग्थिरे करयो साबद को गाना सद गुरू जी दी साजी निवाजी परम सनमान जोग गुरू खालसा साथ संग जी यो पतेग जाओ बाहे गुरू जी का खालसा बाहे गुरू जी की पतेः सोसाथ संग जी आप सारे ही बड़ पागे हो जित्थे अकाल पुरुक बाही गुरू पार ब्रहम परमेसर दे सरगुन सरूप दसमे गुरू नानक सिरी गुरू गोबिन सिंग सहिब जी महाराज ने तर्म चलावन संत उबारन दुष्ट सवन को मूल उपारन दे बास्ते अवतार तारया अपनाया परकास किता उस महान पवित्तर अस्थान तग स्री हरमंदर जी पटना साहिब दे साच खंड दरबार दिया हाजरिया पर दे होए अपना लोग पर लोग सोहला बना रहे हो कलगी तरदस में स्पिता जी दियां खुशियां प्राव्त कर रहे हो एही बड्यां पाग्णा दी निसानी है अते ए सब सद्गुरु महराज जी दी बगसिस रहमत दा सदका है सोसाज संगे जी एस समय गोर इतियास दी लड़ी बार कथा चल रही है कभिणा दे सिर्मा और चूडा मन कभी पाईसा पाईसंतोग सिंग जी द्वारा रचित स्री गुर परताब सूरज गरांदी छेमी राज चल रही है पिछले परकरन अंदर आप सारे ने सर्वन किता मेरी पीरी दे मालग छेमे पाथचा सद्गुरु अर गोविंद साहिब जी महराज जो परवारां दे सहथ, सेख सूर्मियां दे सहथ, गोविंद बाल सहथ गए बाबा सुंदर जी ते सावन मल जी दे सफुत्तर चैंद मल जी ने गुरु सहथ जीनु सारे गोविंद बाल सहथ दे गुर अस्थाना दे दर्शन करवाए अज़ी दर बीबी कौणा जो बहुत ही बिमार है बहुत सरीर जरजरी देही हो गई है चेहरे दा रंग पिला हो गया है वो अराद रही है गुरू सहीब जी शेख सूर में आते परवारां दे साहद करतारपूर सहीब आए पहिला थाम साहिव जिते है करतारपुर साहिब विखे उते नमसकार किती पर पंचम पिताजी ने जो खूल बाया सी जेज़दा नाम सक्कर गंग लिख्या इतियास विच उस विच सनान किता फेर दिवान सजा के बैठे सेख संकता सब आउन लगिंगा अइदर गुरु साहिब जी छेती ही कौलाजी दे महल बिच गए उव अराद रही सी नेत्र जुडे होय सन जदो आहाट होया कौलाजी ने पाच्छा जी दे चरन पडले महराज मैं काभी चिरा तो ओडीक रहींगा मेरा हुणांत समा आगया अब किर्पा करो जदों भी मेरे प्राण निकलन आप जी दे दर्शन करदे होय निकलन ये मेरी बेंती प्रवान करेो गुरु साहिब जी दिलासा दे के कहा के अगले देन जदों चार कड़िना देन बाकी रहेगा थ्वड़ा सरीर स्वास तो खाली हो जाएगा मैं उस बेले हाजर रहांगा थ्वड़े कोल रहांगा ये उन दिलासा दिन दे हन और जिनने भी करतारपुर साहिव दे सोटी हन वो सारे गुरु साहिव जी दे दर्शन करन लई आए नाल पहंदे खाँ पठान पाई बिदी चंद मलक जाती सारे ही गुरु साहिव जी दे नाल आए हन सो अगली बारता जो चूडा मन कभी पाईसा पाईसां तोग सिंग जी करतारपुर साहिव दा पर संग बर्नन कर रहे हन अगली कथा सर्वन करन दे लई आप अपनिंगा मनों बिर्तियान विकागर करिए गुर की मूरत मन मैते आन गुर के सावद मंत्र मन मान ग गुर के चरन रिदय लायतार हूं गुर पार्वनम सदा नमस कार हूं सद गुरांदे पवित्र चरना कमलानू हरदे विज बसंदे हूए रसना पवित्र करिये सारे माई पाई गज बज के अखिये सात नाम स्री वाहे गुरू जे फेर सारे गज के अखिये सात नाम स्री वा आम स्रीवाहे गुरुजे दोहरा थाम अगारे बैठकर सत्गुर लाए दिवान सोशा संगे जी कभियां दे सिर्मा और चुडा मन कभी पाईसा पाईसां तोग सिंग जी अगली कथा बर्नन कर रहे हन मेरी पीरी दे मालक दल पंजन गुर सूर्मा बढ़ जोदा भव परुपकारी गुरु सहिव जी करतार पुर सहे बिखे थम सहे दे अगे बैठ करके सत्गुरा ने दिवान लगाया आए रबाबी टिग थिरे करे ओसा बद को गान दिवान सजया रबाबी किर्तनिये भी आगए और आग भी सब्द गाइन करन लगए जाओ पाए जियों जियों पूर मेह गुरसुद होई जिमें जिमें करतार पुर सहे बिखे सिख संगतानू खबर होई त्यों त्यों चले ओ आए सब कोई त्यों त्यों सारे पिटामा लेकर के चले आरे हनो अरब अकोरन सीस निवावे पिटामा अग अरपन करके सीस निवावे मत्था टेक दे हनो दरसन कर है मोद उप जावे पाठ्षाजी दे दरसन करकरके हिरदे विच खुसिंगा तारन कर दे हनो किरपा द्रिष्ट ते देखन कर है गुरु सहे जी सब सिख संगतानू किरपा द्रिष्टी दे नाल तक दे हन किरपा कठाख या बलोकन की नुदास का धूग पिदारे हो सब की मनों कामना पूरा है सब सेख संगतादियां मन दियां कामनामा पावनामा पूरियां कर दे हन संद्या सोधर लगता है थिरे सोधर संद्या रह राज साहिब जी तक बैठे रहे गुरु साहिब जी सुभाय मान रहे दिवान बेच पोग पाए बंदन को करे जदों सोदर संद्या रहराज साहव जी दा पूपू पाया गया उस पहले नमस्कार किती सीश चुका के उठ साथ गोर डेरे मह आये फिर दिवान तों उठ करके गुरु सहव जी डेरे भी चाये रोच अनुसार असन को खाये मरदुल सेज पर थिरे गुसाई मालक सद्गुरु हर गोविन सहव जी महाराज कोमल सेजा उत्ते बिराज मान हो गए सुपत जथा सुख रात बिताई सौं करके सुख पूर्वक रात बिताई रही जाम जामन दोय करी जदों रात और दो कड़िगा दो पहर दो कड़िगा बाकी जदों रात रही उठ कर सौच सरव ही करी फिर पाथसाजी ने उठ करके सौच करिया सोदी स्रे अरजन एक कूप बनायो सद्गुरु अरजन दे पाथसाजी ने खूब बनवाया सी सकर गंग तह नाम बतायो सकर गंग जेदा नाम दस्या जन्दा है हेत इस नान गएत स्थान उस खूद दे जल नाल इस नान करन वास्ते पाथसाजी उत्थे गए लेकर संग दास बुद्धिवान तीक्षन बुद्धिवाले सिक सेवकानू दसानू नाल लेके गए बंदन कर मजन तहकीन पहला उस खूद दर्सन किते नमसकार किती फिर प्रबीन सद गुरु जी त्यान लाके बैठ गए पूदे जल नाल इस नान किता अपने सरूप दा त्यान करन वास्ते बैठ गए इस तरह गुरु सह्भ जी अपने सद चितनन सरूपनू चित्वन कर दे हन महर गुरु बानी को ररते फेर गुरु हर गोविन सहिव जी महराज बानी उचारन करन लगे आद सुखमनी उचे सुरते उचे सुरते नाल स्री सुखमनी सहिव जी दा पाठ उचारन किता पाड किता जो पंचँ मपिता जी ने श्री सुकमनी साहव नामे बाणी उचारी है जिसोवे चईभी आइट पादियां सलोकां दे साहेत अन जो मनुक दे सरीर चो रोजाना चावी हजार सुआस निकल दे हन ओ च hack realizar स्वासानों सभल करण वाली बाणी श्री सुकमनी शाहब नामे बाणी दी रचना किती और छे में पात्जा अपने गुरु पिता जी दी उचारी होई बाणी शिरी सुक्मनी साहिब जीदा पाड कर रहे हैं करद पाठ को प्रीती उरते फिर दे दी प्रीती दे नाल शिरी सुक्मनी साहिब जीदा पाड उच्ची सुर्बिच कर दे हैं सिखान केर उदारन कारन सिखान दे कलयान बास्ते उदार बास्ते इस करके श्री सुक्मानि साहवजीदा पाड उचारन कर रहे हम तार हम से सारे सेख अनुसरन करन श्री सुक्मानि साहवजीदा पाड करन अपने जी दे कल्यान वास्ते रह बैठे प्राती होए गई जद हुसरी सुक्मनी साहिव जी दाप वोग पाया उस पहले देनी चड़या सूरज उदय होया दस हुँ दिस प्रकास जुत भाई दसे दिस आमा प्रकास मही हो गई गा आए रबाबी चौंकी कीना फिर रबाबी जड़े हन उख आ गए उनना ने बिलावल दी चौंकी सुरू किती परवीन चतुर से आने जड़े रबाबी कीरतनी है हन उ बिलावल की चौंकी दा सवत गाइन करन लगए बिलावल राग बेच यतक देर लो लगयो दिवान और देरी तक दिवान बिलावल दी चौंकी जड़ तक हुन दी है तक दिवान सजया रहा परयो सबद को पोग सो जान जड़ों बिलावल दी चौंकी दा पोग पया आए लांगरी ठ्रियो अगारे लांगरी सिंग आया, टे सनमू गुरू पाथ्षा जी दे अग्ये ख़लो गया, महाराज है त्यार अहारे, टे महाराज लंगर त्यार है, कहयो आन सो तद छिन खायो, गुरू सहिब जी ने लंगरी नु कहा के इसे लेयाओ और जदों लंगरी लंगर लेके आया।। गुरू सहिब जी ने तद सिन ही छकनां किता। कितने मैं एक सिख चल आयो सुन ये गुरू गरीब निवाज सांत धेन रच्छा तुम काज और सांत अत तेन गव दी रख्या करना आप जीदा काम है जीड़े बड़े महापुर्क हुंदे आन गव गरीब दी रख्या करन वाले संतानू सोक देन वाले दुष्टां धा बिनास करन वाले हुंदे हन इस थालते के हर एक नेरे इत्थो इस जगा तो नेडे ही एक बड़ा प्यानक सेर रहन्दा है मारत है नित जीव का नेरे नित ही जीवानू मार देन्दा है महखी गउस मूह निकेत और कितने ही गईया मज्जानू भी मार चुक्या है कयो प्रात मैं चारन हेत मैं गउँआ मज्जानू चारन बास ते प्राता काल गया वो धन विखे आनसो पर यो ओ गउँआ दे भग दे उपर उसेर प्यानक आग प्या मार के तक को कायल करयो कितनी या गउँआ मज्जानू मार देता कया नू जखमी कर देता मैं तक सरन आप की आयो ये गुरू गरीब निवाज मैं आप जी दी सरन तक के आप जी दी सरन विचाया है मेरे डर नू दूर करके अभैदान देना करो ना हे ता बन मैं घास घनेरे नहीं ता जंगल वे ता बहुते काहन हरे हरे कोमल अब डर जाए नहीं को नेरे काहता बथेरे हन हरे हरे पर डर दा मारा हुण कोई गउँआ मज्जान चारन नी जान दा सुन के सद्गुरा ने उस सेख नू दिलासा दिता दास संग ऐसे बच कीन फिर सेवक देता ही गुरु साहिब जी ने इस तरह बचन फुरमाया सद्धा कोड़ा छेती त्यार करके लियावो सुनत हुकम को जीन सुधारा दास सेवक जड़ा है सुन करके गुरु पात्षा जीदा हुकम सुन करके जीन काठी सजा करके पैंदा बिदिया आद जे सूर पैंदे खान पठान पाई बिदी चन तो आदक जड़े मुखी सूर में सन त्यार तो रत लख चड़े हजूर और त्यार हो करके छेती ही गुरु पात्षा जी दे रूख नु दे करके ये भी चड़के चल पए है को हेर जो हो यो त्यार जेड़ा कोड़ा त्यार करके सिंगार के लेंदा सी सद गुरु पाए तुरत असवार उस सिंगारे हो त्यार कीते हो कोड़े नु दे के छेती ही गुरु पात्षा जी असवार हो गए सांग सुबट एक सौ चड़ चाले एक सव सेख सूर में चड़ के नाल चले आगे कर सिख गमने नाले ओ सेख नो जिसने पुकार किती सी उसनू अगे ला करके गुरु सहेब जी सेख सूर में दे जंगल बल चल पए जह देखे ओ सो थान दिखावा जिते उसेख ने प्यानक सेर देखिया सी ओ जगा दिखाई जाए प्रवेसे बान के थावा जंगल दे अस्थान ते जा प्रवेस होया कानन गाड़ो बहुत बिलोका और बहुत संगना जंगल देखा जिते जान दा भी रस्ता बड़ा कठन है और चाड़ा देना आल ओ आइना संगना काना जंगल है के जाना तुरना मुश्कल है जो सेख ने वो अस्थान दस्या के हर तहा नदर नह आयो जो अस्थान दस्या सी महराज मैं इत्थे ही सेर नू देख्या सी पर उत्थे सेर नजर नहीं आया और लागे तह करन अखेरे फिर गुरु सहेब जी सिकार करन लगे सूकर ससे म्रगान कनेरे और सूर सहे म्रगान हरना दा सिकार करन लगे सारे सेवकान देताई के हा के उस सेर नू लबना करो इते चाड़ियां चाही होना आज पास सब फिर के देखो एदर उदर फिर करके सब थांते उस सेर नू देखना करो पालना करो मांस खा करके रज करके इदर नेडे तेड़े होना है रज जन्दा है मांस खा करके फिर उस उस जन्दा है फिर इदर उदर नहीं जन्दा जदों पेट पर जावे गुरु साहिव जी ने फुरमाया ओ रज्या होया इस करके बहुती दूर नहीं गया होना नेड़े किते चाड़ियां चे होना हैं सुपत होए किस चार मजार किसे चाड़ी दे अंदर ओ सुत्ता होना हैं और बंदूग चो गोली काड़ दि आवाज करो तो भूंगण को कड़कार जागे ओ सेर लीन अंगराई बंदूग चो गोली चलन दि आवाज़ तो सुन करके शेर सुत्ता होया उठया अंगडाई लई महा केहरी पीखन पारा बहुत प्यानक उसेर सी जिसनु देखके इडर लगदा सी बढ़ी बेल लांगुल बढ़तारा और उदी लंबी पूछ और गर्दान दे बाल बड़े लंबे लंबे हन मुख पसार कर तब जंबायो जदो मुँ अड़ करके जंबाई लई उबासी लई गर्देओ पूर सबन सुन पायो जदो सेर ने गर्जना किती सारेया ने सुनना किता सेर दी गर्जना नू पिखम सथान चार के तरे और कठना स्थान चाड़िया दे हेटा तहां बिलोकेओ पट सुद करे और उथे सेर नू देख्या अंगडाई लेंदेया उबासी लेंदेया सिखाने जाके गुरु पात्साजी नू खबर किती महराज चाड़िया चाही है आप जिदा कहना सात है ओ चाड़िया चाही उसने गर्जना किती है अंगडाई यते उबासी लेंदा है सोन गोर बली तहां चल गए महा बली गुरु सहिव जी सेख पासों सोन करके उत्थे चले गए बेहर पीखन देखत भाए बड़ा प्यानक तकड़ा सेर देखना किता बेखम थान सो खरेओ नेहारेओ कठन अस्थान ते खलोता सेर नू देख्या गुरु सहिव जी कोड़े तो उत्रना बिचारिया नहीं तो फांग संग इस मार है गुरु सहिव ने बिचारिया के बंदूग दी गोली दे नाल इसनू नहीं मारना चाहिए अडग से पर गह समुख संगार है ताल तलवार लेकरके सनमुग हो करके इदा संगार करांगे क्योंके कोड़ा चलाउन दी जगह नहीं बहुत कठन अस्थान है चाड़ाई चाड़ाँ हन जिते बंदा पैदल भी नहीं जा सकदा कोड़े ते असवार किमें जा सकदा है ताँ पात्साजी ने विचार्या को उड़े तो उत्तर के और बंदूग दी जगाट आल तलवार ले करके सनमुक होके दा संगार करांगे कंटक जोत तर खरे महान और कंडियां दे सहत ब्रेच बड़े बड़े संगने ब्रेच कलोते आन दीरग दाड दारुन तुंड दारुन बड़ा प्यानक होदा मुक है और बड़े नुकीले लंबे लंबे दान दान भागते नकती खेसो परचंड और पैरादे नौ जड़े है बड़े तिक्खे नुकीले परचंड पीकन सटा उठाए तोर और बड़ा प्यानक ही सटा गर्दन दे बाल अते पूँच दे बालां दा गुच्छा ओ पूँच चोक करके बड़ा प्यानक बिक्राल रूबता हर के सेर देत त्रास जन पख्यत दोर और डर दे करके मानो मनुखानो खाई जावेगा बड़े पखार गाद पर परे और उदे शरीर दे उपर तारिया इस तरां पैया हुआन स्रोनत रंगी आख मनो है कवी जी बर्नन कर रहे हैं के लहू रंग बरगा ओदा प्यानक चेरा है और अक्छा लाल है बड़ा प्यानक बिक्राल है पर पेट जड़ा है चिट्टा है और कॉमल है उपरों सरीर दे पेट होते लकीरा तारिया पैयान पेट चिट्टा है और कॉमल है गुरू उतर आ गए होए खरे गुरू सहिब जी को उड़े तो उतर के अगे खलो गए शिपर बाम कर टिग तब तरे और सिपर टाल खबे हाथ बेच फड लेया ललकार योगी दी कह खरे ओ गुरू सहिब जी ने सेर नू बंगा रहा ऐं ऐ गिदड तुम क्यों खलोता है तुम सेर है हमला कर वार कर गिदड बांग क्यों खलोता है कहें इम पाए रोपबो करयो यहूं कहें के बंगार करके गुरु सहीब जी ने अपने चर्न जमाल है मुस्तैद हो गए टाल तलवार लेके सुनत निकट पिख बढ़ पबकारयो और नेडे आज पास सेख सुर में आनूं ते गुरु सहीब जी नूं देख करके ते बंधूग चों गोलियां चलन दी आवाज सुन के पपकार ना कीता गर्ज ना कीती खरे जो पट है गानडर तारेयो जो सुर में खलोते सान ते कोडे सान सारे एक दम डर गए पाजे आप आपको गए साव सारे आनूं आप आपनी पह गई गई सारे पाजे उठे मुत्र परीतत जत कोप आए हाथी कोडेयां दे मुत्र निकल गए मल मुत्र त्यागना कीता सारे डर दे नालाईने पह पीत हुए एक भार फांद कर आयो एक को बेरी फांद करके आया के दावड के तुंड परचंड पसारतत आयो और जड़ा प्यानक जो मुँ है नुकीले दंद हन मुँ अड़ करके अगए आया दूर दूर थिर पिखे तमासा और दूर दूर खड़े होए सेख सूर में तमासा देख रहे हन केचत बाज होत है पासा और कितने कुड सभार जड़े पास हन नेड़े होना चौंदे हन पर डर दे मारे नेड़े नी उंदे अपना बल करके सारी ही और सार्यानु देख करके मुँ बाह करके चारन सनक जोग उर्द उठाए और जड़ों देख या कि नेड़े आ रहे हन ता उस सेर ने अपने पैरान दूने पैरान जेदे नौ बड़े नुकीले हन उच्चे चुके उपर प्रयों आन कर ऐसे उपर इस्तरा आन के पैरा सेर तरे दबाय उठेन जैसे और थले दबालवेगा तांके उठना सके तो साथ संगाजी शेर दे एक पंजेविच सवा मन पाहर हुंदा है ज़ग पंजा मारदा सवा मन पाहर बचदा है ते वो बंदा देख जानदा है उठनी सगदा अईना एक पंजेविच सवा मन पाहर हुंदा है सो चौंदा है कि मा दबाल यां पंजा मारके तांके उठना सके सेर उपर जब आवन लागा सेर दे उपर जदों सेर आउन लगया आड सिपर को रोकस आगा गुरु सहिब जी ने टाल अगय करके उदा आगा रोक या रहे ओ ओज कर अगर न आवा बल ला करके ठाक गया उठ गया पर अगय नहीं आ सक या ताल चंचोरन बदन चलावा और ताल नू चंचोरन बास्ते अपना मूँ चलाउंदा है देचेन गोर साम सेर निकासे उसे समय पाट्षाजी ने फूरती दे नाल म्यान चो तलवार कड़ी तीखन पीखन चल चपलासी वह इनी तिखी ताहर बाली किरपान है जो भिजली वांग चमक बाली है पाट्षाजी दे किरपान दी ताहर बहुत तिखी हुंदी सी भिजली वांग चमक जिश्दी सी रुपयों पाए देड थंब समाना पादसाजी ने अपने चर्न इस तरह जमाले मनो थम खलुता है और गुरु सहिब जी ने पैर जमाले और चलाय मान नहीं होए दिड़ता दे नाल और बीर रास दे नाल पारके खलुते रहे टाल तलवार लेके कोप गुरु के मुख पर चायो गुरु सहिब जी दे मुखडे दे उपर रोज जा गया प्रिकुटी नचत लाल होए आयो और पर भट्टे जड़े हान प्रिकुटी तन गई अक्खा लाल हो गईगा पर कद अधर आरुन द्रिग पाए और होड फड़कन लगे बीर रास दे नाल पारके नेत्र लाल हो गए सिपर तकेला पूरब दे पहला ता हाल दे नाल तका दिता सेर नूँ जोग पाग मुख ताले परती न और जद उटा हल दे नाल सेर दा अगा रोक्या दोने पैर ते मूटा हल दे उपर तिने सान हठ पीछे तन उचो कीन तो सेर कुछ पिछा हठ करके सरीर उच्चा चुक्या दाहन करको बल कर सारा और गुरु सहिब जी कहने दाहन करको सजे हाथ उपर चुक्या सारा जोड लगा करके खडग पुला दी गुरु प्रहारा पौला दी खडग गुरु सहिब जी ने बल पूरबग पौला दी खडग दा प्रहार किता सेर दे उपर कट ते कट कर दो धर परयो और एक को बार बेचे दो टुकडे कर दिते लक दे उपर बार होया और दो टुकडे होके डिख पया सेर करा चोल तर नीम हबरयो करा चोल खडग जो है किरपान उतरती बिजतास गई गेर सेर सम सेर निकारी गुरू सहिव जी ने सेर नूँ गेर के सिट के और तरतीच खुब गई सी जो सम सीर किरपानो कड़ी पाट्सा जी ने बहुत रोस आते भीर रस बिचा करके खड़ग दा परहार किता सी देख से खन मन मान अचमबा देख करके सारे सेख मन बिच बड़े हैरान होए और जिमे केले दा भूटा कटी दा है इस तरह लगतों कट कर दो टोटे कर देते पाट्सा जी ने पूर करते मर सुरग सुध पदारा गुरु सहिब जी दे हत्तों सेर मर के स्वर्ग नू चला गया गुरु सहिब जी को बड़े दे उपर असवार होए जितने भी जीया जानत गुरु पाट्सा जी दे हत्तों जो मरे वो मुक्ती नू प्रावत होए कैवल मुक्ती उना नू मिली उस अजगन चले गए गुरु सहिब जी दे सिकार करन दा मकसद एई सी जीवां दा उधार करना जीवां दे उधार करन वास्ते सिकार करया करदेशन इसे तरह जग्त गुरु स्री गुरु नांग देव जी महाराज सरापिगा हुईगा रूहा दा उधार करन वास्ते देद सांत्रों दा रटन करके सारयां दा उधार किता जड़े पहला रिखी मुनी हुंदे सन बड़े क्रोधी सभाव वाले तामसी ताप करन वाले चाटी हरेक नू सराप दे दे सान पर गुरु साहिब जी ने किसे नू सराप नहीं दिता उन्ना सराप किया हुईगा रूहा दा उधार किता इसे तरह गुरु नानक पात्साजी दे छेमी जोत श्री गुरु हर गोविंद साहिब महराज सिकार दे बहाने जीवान दा उधार कर रहे हन है पर आप भए असवारा शेर नु मार के गुरु पादसाजी अपने कोड़े दे उपर असवार हो गए आपर अखेर हेर बन करे होर जंगल विच बिचर के सिकार करना किता सिमरत कौवला लख कर मुरे और फिर चेता आया के कौवला जी याद कर रहे हन पादसाजी जंगल जो बापस मुड़े आए मान मैं जिसके एक लिव लागे जेस कौवला जी दे मान पे चेक लिव लगी होई है बड़ पागन अधसे अनुरागी बड़ याँ पागन वाल यद से करके बहुत परिम्मन है प्रेरत है हेरत बन आए और प्रेरत है कोड़े नूँ प्रेरते होई हेरत बन आए देख देया जंगल जो बापस आगए पोर मजार प्रव से सहसाए अचानक ही गुरु साहब जी नगर बिखे परभवे सोई जंगलतों बापस आगे कावला के मंदर को गए कावला जी दे मंदर बिखे गए उतरत आंतर को गम नए गुरु पाट्षा जी कावला जी दे निबास अस्थान मंदर बिखे गुरु साहब जी गए उदे प्रेम दी खेच नू देख करके गुरु पाट्षा जी ने सारे काम बिच्चे छड करके कावला जी बास ते करतारपुर साहब आए सन जदो जंग जोद सुरू होना सी उस बेले कावला जी नू सेख सूर मया देनाल करतार पुरु साहब पेच दिता सी तुझी जा के करतार पुरु साहब भसो अजी आण के थवानू मिलांगे ते सारे परवारानू चा बाल पिंड बिखे पेच दिता भी भी बीरो जी दा अनन्द कारज होया चा बाल पिंड बिखे फ़रुता हम गोईद बाल साहब गए गोईद बाल साहब दे गूर अस्थाना दे धर्सन परसन करके हुन कावला जी दे चेते करन करके प्रेम दी खेच दे खिच दे किच दे होया करतारपुर साहब आये हन, कवलाँ जी दे मंदर बेच गए, जो काजी दे पुत्री जी, गुरु अंतर जामी पाथ्षा तिन्यों काला दे ग्याता हन, पूरव जनम बेच बड़ी पारित पस्या कित्ती जी, ओधा फल देन बास्ते गुरु साहब जी लेके आये जी, एक काजी कोड़ों दस आजार मुल मुकररर करके कोड़ा खरीदेया सी, छे में पाथ्षा जी ने, बीमार कोड़ा खरीदेया, ते ओ पैसे क्या के बाद चा आके लह जी, जदो संगता उनगी या माया आवेगी फेर लह जाना, काजी ता उस बेले मुड़ गया, बारंग बार एक वरी आके उसने कठोर बचन कहे, जो बावा बुड़ा जी बाहर बैठे सन, क्या तुम ही करिंदा है, सारे कम संबालन बाला लेंड देन, तुम ही करदा है, जे गुरु साइब जी विस्राम कर रहन ता की होया, लेंड देना तुम ही करदा है, हुन मैं पैसे लेके ही जा अगली बैरी आया क्या के गुरु साइब जी नू कहे दिन, के पले मानसी देन देन ता चंगी गाला है, नहीं ता मैं दमाद बन के लेके जा मांगा पैसे, बावा बुड़ा जी दे मुखं सुते सेद बचन निकल गया, के होबे ना के गुरु साइब जी तेरे दमाद बन कि जान, सुते सेद बचन कर देता और होही घाल होई जदो ए गाल छेमें पाट्साजी दे कन्या पैऑबा भुड़ा जी तुसान निए बचन कोमें कर देता क्यों क ता यह ता उन हुनी गाल है पाट्सा उन मेरे मुखों सुते सेद बचन निकल गया यहता अटा ज़्य है, अमरिज सरसाइब आये उदे रहन लई बखरा मकान बनवाया और मुसलमान दाश दासिया रह दितियां सारे सुबदा पदार्थ सब कुछ दित्ता हुनांत समा आया है कई बेरी ओदे कवला जी दे मन चे ख्याल आया तिन महल सर माता दमोदरी जी माता मरभाही जी माता नानकी जी इनना चों पांच साहव जादे होए थे एक सपत्री भी भी भीरो होई उनना साहव जादे आमल बेख करके कवला जी दे मन चे ख्याल उठया के जे गुरु साहव जी मैनू अपना लेंदे ता मेरे कुकों भी बाल बच्चा हुंदा ए अपनी मंसा जदो गुरु साहव जी नू सुनाई गुरु साहव जी ने क्या थवादा नाम अमर हो रहेगा गुरु साहव जी ने कदे संग नी किता और हाल चाल पुछते रहे सब सुक शुबधा दे रहे क्या थवादा नाम अमर रहेगा जा तक दुनिया रहेगी और विभी कवला दे नाम थे कवल सरसरोबर दी रचना करवाई और हो थे सब सीख संगता जाके उस कवल सरसरोबर पे चसनान कर दियान कवलाजी दा नाम अमर है जो कौवला जी दे अरादन ते पाथाजिय गौवान्जी दे कर गए देवस जाम बाकी जब रह यो और एक पैर दिन जदों बाकी रहा तब कौवला गुर दर्शन लहे यो जदों कावला जी ने पाथाजी दे दर्शन किते बदन पीत जोग पलक मिलाए दोनी नित्र जुड़े हो यह न चेहरा पीला है गृर मूरद और त्यान बसाए गुरु सहैब जी दे सरूबनूं हिर्दे विच बसाया हुया थ मान लैलीन गुरु मैं होवा कोछा जीदा मान गुरु सहैब बीच लैलीन है गुरु पात्साजी निकट खलूते हैं पर इसने देख्या नहीं क्योंके हिर्दे वेच शरूब बसाया हुआ है तो इसे तरह राल्दा मिल्दा पर संग अंदा गुरु नान को पात्साजी जदो बेई नदी वेचे सनान करन गए पाई लेहना जी बस्तर लेके नदी दे कंडे बैठे हैं बैठे बैठे गुरु पात्साजी दे सरूब दा ते आन कीता अपने हिर्दे वेच बसालया गुरु पात्साजी सनान करके बाहर निकले सनमु खलोते अन पाई लेहना जी दे नेतर बांधन उन्हा ने देख्या नहीं ते गुरु अंतर जामी पात्साजी ने विचारया के ए सड़े सरूब नू हिर्दे वेच तारी बैठा है ते पात्साजी ने कौत किता अपना सरूब अलोब कर देता हिर्दे चु अलोब कर देता ते उसे वेले परम पैदा होया नेतर खोले सनमु गुरु पात्साजी नू देख्या सो जे सरूप नू ता हिर्दे विज बसाया वया थे परता कि सरूप नू कौणा जी देख नहीं रहे है नू दासी मिर्दल उचारत बोली फिर कुमल अबाज बेच मिठी अबाज बेच दासी ने कौणा जी नू कहा पकर हलाए समाधी डोली और बहाँ तो फड़के सरीर नू हिलाया ते उस बले समाधी खुली निर विकल्व समाधी लग गई सी कौणा जी दी और पाच्छा जी दे सुंदर सरूप नू हिर्दे विज बसाया वया सी खुले विलोचन दोनों ऐसे जदो समाधी खुली दोने नेत्र ऐसे खुले कमल पांखरे बिगसत जैसे जी में सुरज चड़न दे नाल कमल दिया पंखुडिंगा खड़ जन दिया अन। प्रीतम खरे समीप निहारे प्रीतम पाच्छा जी समीप खलोते हन देख्या दर्शन कीते बार बार हो वद बलिहारे बारंग बार बलिहार कुर्बान जन दे हन नीठ नीठ उट कर तद गहे और मजा मजा उट करके तद पाच्छा जी दे चरन फड़े हटी न किम हटाए गुर रहे चरन छड़ांदे रहे पर उचरन छड़दी नहीं इसे तरह मिलदा जोलदा पर संग होंदा है पगत सूर्दास जिनना दी बाणी है स्री गुरु गुरंद साइब जी दे अंदर सार गुना के बेच एक मुकमल सावद ते एक पंक्ती है चाड मान हर बिमुखन को संग एक थोक ते पूरा सावद है सूर्दास जी ने छे में पाट्चा जी दे सरूबदा ते आनकित्ता अपने हिर्दे विज बसालिया ऐसी खेच पई अकाल तक ते सुभाई मान छे में पाट्चा जी ने सिखानू कि आप आई कोड़ा तियार करो कोड़ा तियार करके लियांदा दीवान दी समापती उपरंद कोड़े ते असवार होके आगए जित्ते ते आनला के पगद सूर्दा जी बेठे सान बाज मारी पगजी नेत्र खोलो असी आ गया अब आज सुनके सुर्दास पगद ने पाट्चा जी दे चरन फड़ ले जो कोड़े ते असवार सन गुरु साहिव ने क्या पगजी चरन छड़ो पर पगजी के अंदर माई चरन नहीं छड़ांगा चरन छड़ों सरीर कल जाई बेसक मेरा सरीर नास हो जावे चरन नहीं छड़ांगा पाट्चा जी ने बारंग बार केहा पर चरन छड़ दे नहीं चटका दे के बल पूरबग चरन छड़ा लेया पगज सुर्दास जी आखदे हन माराज एकी गल होई मैं कमजोर आदमी है तुसी महाँ बली जोदे हो बल पूरबग चरन छड़ा लेया चड़ा लेया तांकी होया थवड़ा सरूब मेरे हिर्दे विज बसे होया मेरे हिर्दे चु निकल के दिखाओता मैं तुआनू बली समझांगा एक कभी ने बहुत सोना दोभा लिखिया है के बाँ चुड़ाए तुम जाद हो निर्बल जान कैमोहे हिर्दे ते जब जाओंगे बली पुछानों तो है मेरे हिर्दे चु निकल के दिखाओता मैं तुआनू बली समझांगा इसे तरह कौला जी ने पात्साजी दे चर्ण फडले चड़ाउंदे आन पर चटदी नहीं है नेगड़ बैठकर तीरज दीन नेड़े बैठकर के पात्साजी ने दिलासा दिता आतुर हेरी प्रिया प्रभीन और प्रिया प्रभीन चतुर दुखी देखी कौला जी नू तो हे अनन्द देन के हेत थे कौला जी तौन अनन्द देन बास्ते चल आए हम हो हो सुचेत अजी चल के आया तुसी सुचेत हो वो चतुर घटी जीवन तुव रहेयो चार कड़िया उन तौड़ा जीवन बाकी है प्रान निदान समो अब लहेयो तौड़े प्रान निदान समो अब लहेयो तौड़े प्रान दा आंत दा समा आ गया है देह आंत लाओ बैठे तीर और तौड़े प्रान दे आंत तक मैं तौड़े कौल बैठा रहांगा नह उठ जाए किते धर धीर तीरस तार के उड़ के मैं किदरे नहीं जावांगा देहन को सनेह बिद राचा और देहन दा फ्रेम जड़ा है पिधाता ने रच्या है हर एक नू देही दा मोग उंदा है नह एह थिरे जान कच पाचा एप आज दे समान चूटा है बिन सजाई चूटी देही दृिष्ट मान एं शकल बिन सजाई नहींदा जो दृष्ट मान हो रहा सब नास बनत है जो दी सो हो बिन सजाई लखो रूप आपनअब नासी आपने स्वय सरूब नू अब नासी जानन करो जान में मर न जो नित नहों जो नित नमा है जो जमदा मर्दा नहीं जेदा जनम है वदा मरन निष्चित है जेदा जनम ही नहीं हो दा मरन किस तरह हो सगदा है जनम मरन ते रहत नारायन हो पर मातमा जनम मरन तो रहत है ओ अब नासी पुरुक है जेह सत्ता कर जग दृष्टयो जो मिथ्या को देख लुभावे जो मिथ्या जुद्धनों देख लुभाई मानुंदा है जदों बिच्छडदा हुंदा अंद समय फिर बहुत दुख पौँदा जितना मूँ करदा बिच्छडदल लगया हुन नहीं दुख हुंदा है जो सच दे नार लगया रेंदा जुड़या रेंदा वो बिछड़दा नहीं है जिसको आवन जान न काही ओदा किदरे आउना जाना नहीं हुंदा इस्त्री पुरक कलीव न होई ओ परमात्मा ना इस्त्री ना पुरस है नहीं कलीव ना खुसरा है जे इस्तरी पुर्ष नहीं है ते कि खुष्रा है खुष्रा भी नहीं है नार ना पुर्ख कहो को कैसे कि मैं कहिए कि वो इस्तरी है कि पुर्ख है कि खुष्रा है ना इस्तरी है ना पुर्ष है ना खुष्रा है साद चेतन अनंद मैं जोई सद चेदा नंद सरूब है परमातमा नेज सरूब जिन दीन भिसारी जिसने अपने सरूब नू सवे सरूब नू भिसार दिता पुला दिता दुखद सदा तन हंता तारी जो तन हंता नू तार करके सदा दुखी हुं दे हन से नर जनम मरन को तार है सहे सीस यम दंड करार और जम दा करारा डंडा सीर उपर सहार दे हन यहां ते निज सरूब बृत जोर मिथ्या तनहंता अब छोर तनहंता दा त्या करो मिथ्या देही है तनहंता के कारज सारे तनहंता दे सारे कारजन राग द्वैक आदिक जे तारे राग द्वैस आदिक जितने भी विकार तारे हन तनहंता करके जाब तनहंता बेन सैनी के जदों पली परकार तनहंता बेन सजावे रहे न को हो इसरे सोजी के और जीवदा कलयान हुंदा, कोई रागद वैस हरक सोग नहीं हुंदा, जथा मूल को देह उखारे, जमें भृच देहां जड़ानु पोट देवे कोई, जदों भृच देहां मोट जड़ानु पोट देहां, सूक है तर दल फूल जो सोडारे, तो भृच सोग जन्दा, फाल पते, ताणिया, सब सोग जन्दे हैं, धन सद्गुरु रामदासायव महराज दा फुर्मान है, पेड मुडा हुं कट्या ती डाल सुकन्दे, ओधे ताणिया भी सोग जन्दे, पते भी, फाल फुल, सब सोग जन्दे हैं, जेस ब्रिच दा, मोड, जड कट्या जावे, ते और एको बारी इतान हंता दा त्याग करने करके, हर्ग, सोग, राग, दवय सारे खत्म हो जन्दे हन्, धेम कहे किर्पाद्रिष्ट कुर हेरी, यहों कहे के किर्पाद्रिष्टि दे नाल कौलां जी नू देख्या, दूर करी तान हंता बेरी, कवलाजी दे अंधरो तान हंता दी बेड़ी काट दिती, और मैं बृती टी कीव सुख पावा, हेर दे वेच बृती ठेक गई, सुख पावना कीता, ताद छेन निज सरूप दर्सावा, ताद छेन तान हंता दा त्या कीता, ते निज सरूप दे दर्सन होए, गुरु किर्पा पाव ब्रह्म ज्यान, गुरु सहवच दी किर्पा दे नाल ब्रह्म ज्यान प्रावत होया कवलाजी नू, लेस न राग द्वैस मद मान, लेस मात्र भी राग द्वैस मद हंकार नहीं रहा, लगी बिचारन जग क्या भयो, बिचारन लगी ये जगत की हो गया, मान ते कलब में लेयो, इस जगत मन ने कलब या सी, हुन मन दी सारी कलब ना दूर हो गई, हुन ब्रह्म ज्यान हो गया, जथा रजू मैं एह को जान, जिमें रजू बिच सपनू जान दा है, हनेरे बिच रसी पाईयो बे, मनुक सप जान दा है, डर पद पाजद कम पाठान, उस रसी ब प्रांत ने लोक प्रमाये, इसे तरह प्रांती ने सारे जगत दे लोकानू परमाया है, जो अनुवत गल है, उसनू कलपन करके, कलपना करके दुख पाउंदा है, इत्याद इक उर्भयो विचार, इत्याद घर दे विच बिचार उत्पन होया, ठहर गई बृत ब्रह्म मज और ब्रहम दे विच बिर्ती ठहर गई, लगी समाद ज्द घ्यान निवाः, और ज्द धिधि तिख गई, और समादी लग गई, सारी अबिद्या दुर हो गई, नास हो गई, सो साज संगय जी एते ते आसम पूरन होया समा भी समावता है आओ दो मिंट गुर मंतर दी हादरी ला के समावती करिये सारी माई पाई रसना पवित्र करिये वाहे गुरू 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 हर हर नाम जपंते यां कश न कह जमकाल नानक मंतन सुखी होई अंते मिले गुपाल इत्यादिक उर भयो विचार ठहर गई बृत ब्राम मजार लगी समाद के यान यानवारी सकल अविद्या दूर बिदारी वाहे गुरुजी का खाल्सा वाहे गुरुजी के फत्य खाल्सा जी चैनल नू सब्सक्राइब करन तो बाच अन नोटिफिकेशन नू जरूर अन करो ता कि साधी कथा गीतन दी हर वीडियो तो हाड़े तक पहुंच दी रवे अते वीडियो नू लाइक करना ना बुलना जी